कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Bhushan Science प्लस को और करें अपने फार्मा एंड nursing का सपना साकार। Download the app now.
Next topic देखेंगे अपन applied psychology to solve everyday issue. हमारा जो डेली रूटीन में प्रॉब्लम्स आते हैं उस चीज़ को कैसे रिसॉल्व करना है उस चीज़ के बारे में देखते हैं, ठीक है। तो Applied Psychology क्या होती है, एक application of psychological principle and methods. इसमें क्या होती है, हम किसके बारे में देख रहे हैं, Applied Psychology. तो Applied Psychology जो होता है वो क्या होती है, एप्लीकेशंस ऑफ ये क्या होते हैं, एप्लीकेशंस होते हैं किसके, साइकोलॉजिकल जो प्रिंसिपल होते हैं और मेथड होते हैं जो कि हमको क्या करना है, रिसॉल्व करने में हेल्प करती है, ठीक है। जैसे कि पर्सन जो है वो डेली एक्सपीरियंस क्या कर सकते हैं, जो प्रॉब्लम डेली जो है उसको एक्सपीरियंस करते हैं वो सारे चीज़ को रिसॉल्व करने में क्या करते हैं, हमारी हेल्प करती है, ठीक है। और ये जो रहता है, ये जो प्रॉब्लम है वो किसके, जो भी ह्यूमन का प्रॉब्लम रहती है डेली रूटीन से रिलेटेड, that means कि हमारा हेल्थ से रिलेटेड, फैमिली से रिलेटेड या फिर वर्क से रिलेटेड, जो भी हम प्रॉब्लम को फेस करते हैं उस प्रॉब्लम को रिसॉल्व करने के लिए क्या होती है, हेल्प करती हैं, ठीक है। तो Applied Psychology होता क्या है, Applied Psychology जो रहता है वो क्या होती है, एक एप्लीकेशन होती है किसका, साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल का और मेथड का, ठीक है।
किसके लिए? To resolve the problems of human experience. जो भी ह्यूमन जो है एक्सपीरियंस कर रहा है, किससे रिलेटेड, जैसे कि हेल्थ से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम का फेस कर रहा है, फैमिली से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम एक्सपीरियंस कर रहा है, या फिर वर्किंग एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है उस चीज़ को फेस कर रहा है, तो उसको रिसॉल्व करने के लिए क्या करती है, ये हमारी हेल्प करती है। ठीक है, जैसे में सबसे फर्स्ट देखेंगे हम लोग ब्रांचेस, बहुत सारा चीज़ देखे थे, जैसे कि एजुकेशनल psychology देखा था हमने। व्हाट इज़ एजुकेशनल psychology, उस चीज़ को हम पहले ही डील कर चुके हैं प्रीवियस क्लास में। ठीक है, एजुकेशनल psychology किस लिए हमारी हेल्प करते हैं, कौन से प्रॉब्लम को, जो भी हमारा प्रॉब्लम होते हैं, एवरीडे इश्यूज होते हैं, उसको रिसॉल्व करने के लिए क्या करती हैं एजुकेशनल psychology जो है वो हेल्प करती है। दैट मीन्स कि ये जो रहता है वो डेवलप करती है बहुत सारे स्ट्रेटजीज को। ठीक है, ये क्या करते हैं, जैसे कि हमको किस तरह से टीच करना है, एक टीचर को किस तरह से टीच करना है, एडमिनिस्टर को किस तरह से एडमिन करना है। तो वही बोल रहा है कि एजुकेशनल psychology जो रहती है वो बहुत सारे स्ट्रेटजीज को डेवलप करने में हमारी हेल्प करती है, ताकि हम क्या कर सकते हैं, एक बेस्ट टीचिंग अप्रोच को अचीव कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि हम किस तरह से टीच करना चाहिए, कौन-कौन से प्रिंसिपल को फॉलो करके हमको टीच करना चाहिए, उस चीज़ के लिए एक स्ट्रेटेजी को डेवलप करने में हेल्प करती है। साथ ही साथ इम्प्रूव लर्निंग इन्वायरमेंट, ये जो एजुकेशनल psychology रहते हैं वो ऑल्सो हेल्प करती है किसके लिए, एक लर्नर को लर्न करने के लिए। वही बोल रहा है कि ये जो है वो एक लर्निंग जो इन्वायरमेंट रहता है, दैट मीन्स कि एक पीसफुल इन्वायरमेंट हो गया, वो सारे चीज़ को क्रिएट करने में, इम्प्रूव करने में हमारी हेल्प करती है। और साथ ही साथ ये जो रहती है वो क्या करती है, एडवाइस प्रोवाइड करती है कि हम किस तरह से एक करिकुलम को फॉर्मु-, फॉर्मुलेट करते हैं।
ठीक है, तो इस चीज़ को इम्प्रूव करता है किसको, एक लर्निंग एनवायरनमेंट को। साथ ही साथ ये जो रहती है वो एक एडवाइस प्रोवाइड करती है कि हमको किस तरह से हमको एक करिकुलम है उस चीज़ को क्या करना है, फॉर्मुलेट करना है। ठीक है, ये था एजुकेशनल psychology का। नेक्स्ट है, और ये जो रहती है उसके साथ साथ ही स्टूडेंट के ऊपर बहुत सारे जो भी एबिलिटीज़ रहते हैं उस चीज़ को भी डेवलप करता है, जिसके जैसे कि स्ट्रेस का स्ट्रेस रहता है अपने एग्जामिनेशन को लेके, तो उस चीज़ को क्या करते हैं, रिलीफ किस तरह से करना है उस चीज़ को भी उसमें भी हेल्प करती है। ठीक है, ये है हमारा डेली का जो भी प्रॉब्लम्स होता है एवरी डे, जैसे कि एग्जामिनेशन टाइम पे हमको एग्ज़ाम को लेके क्या होती है, स्ट्रेस होता है, या स्टूडेंट को जो भी नीड रहती है उस चीज़ को फुलफ़िल करने में हेल्प करती है, या फिर स्टूडेंट के अंदर बहुत सारे डिफरेंट जो एबिलिटीज़ रहती हैं उसको भी डेवलप करने में हेल्प करती है। साथ ही साथ हमको एक स्ट्रेटजीज़ को डेवलप करने में हेल्प करते हैं ताकि हम एक बेटर टीचिंग को प्रोवाइड कर सकें, और हमारा जो लर्निंग एनवायरनमेंट रहता है उस चीज़ को भी इम्प्रूव करने में हमारी हेल्प करती है। साथ ही साथ हमको करिकुलम को किस तरह से फॉर्मुलेट करना है उस चीज़ में भी हेल्प करती है, एडवाइस प्रोवाइड करती है। ठीक है, नेक्स्ट अपन देखेंगे ऑक्यूपेशनल psychology.
ठीक है। ऑक्यूपेशनल psychology ये जो रहती है वो ऐसा एम्प्लॉयज़ को इंक्रीज, जो भी एम्प्लॉयज़ का प्रोडक्टिविटी रहती है, ठीक है, उस चीज़ को इंक्रीज करने में हेल्प करती है, ठीक है। जॉब में एक सेटिस्फैक्शन प्रोवाइड करती है, ठीक है। तो ऑक्यूपेशनल जो psychology रहता है वो हमको क्या करती है, जहाँ जिस जगह पे ए, एक जो एम्प्लॉयज़ वर्क कर रहा है, चाहे इंडस्ट्री एरिया हो या किसी भी एरिया में, तो उनका जो प्रोडक्टिविटी रहती है, उनका जो आउटकम रहते हैं, उस चीज़ को इंक्रीज़ करने में अ, उनकी हेल्प करता है। साथ ही साथ जिस जगह पे हम क्या कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं, वहाँ पे हमको अपने जॉब से क्या करती है, सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करती है और ओवरऑल इफेक्टिवनेस जो रहती है एक ऑर्गेनाइजेशन का, उस चीज़ को इफेक्टिवनेस बनाने में हमारी हेल्प करता है, ठीक है। और ये जो रहता है जैसे कि हमारा ऑर्गेनाइजेशनल फंक्शन, जैसे कि स्टाफ रिक्रूटमेंट हो गया, एक एम्प्लॉयज़ को किस तरह से हमको ट्रेन करना है, ट्रेनिंग प्रोवाइड करना है, एम्प्लॉयज़ को किस तरह से उसके साथ रिलेशनशिप को मेंटेन करना है, परफॉर्मेंस अप्राइजल के लिए किस तरह से हमको एक एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करना है, काउंसलिंग करना है, एक वर्क इन्वायरमेंट को मेंटेन करने के लिए ऑक्यूपेशनल जो psychology रहती है वो हमारी हेल्प करता है, ठीक है। दैट मीन्स कि ये जो है वो एड्स करती है किसमें, ऑर्गेनाइजेशनल फंक्शन। इसमें क्या होते हैं, जैसे कि हमारा स्टाफिंग पैटर्न आता है कि हमको स्टाफ का किस तरह से रिक्वायरमेंट करना है, उनको कैसे ट्रीट ट्रेनिंग प्रोवाइड करना है, कैसे उनके साथ रिलेशनशिप मेंटेन करना है, उनका जो भी परफॉर्मेंस है उसको किस तरह से एग्जामिनेशन करना है, प्रमोट करना है, मोटिवेट करना है, काउंसलिंग करना है और एक वर्क इन्वायरमेंट को किस तरह से मेंटेन करना है, उस चीज़ के लिए हमको हेल्प करती है क्या, ऑक्यूपेशनल psychology. नेक्स्ट अपन देखेंगे हेल्थ psychology.
ठीक है। हेल्थ psychology जो रहती है वो क्या कर सकती है, हेल्प करती है इंडिविजुअल की कि वो क्या कर सकते हैं, कोप अप विथ इलनेस, कि हमारा जो इलनेस रहता है उस चीज़ से हमको किस तरह से कोप अप करना है। एक है पॉजिटिव एटीट्यूड को डेवलप करने में हमारी हेल्प करती है। ठीक है, उसके साथ साथ ही हम किस तरह से रिकवर हो सकते हैं हमारे इलनेस से। तो ये जो हमारा हेल्थ psychology रहते हैं वो हमारे बहुत सारे चीज़ों में क्या करती है, हेल्प करती है। जैसे कि हम क्या कर सकते हैं, अपने जो इलनेस रहता है, जैसे कि मान के चलो फिजिकल हैंडीकैप्ट वगैरह रह गया या सीवियर जो डिजीज़ कंडीशन हो गया, कैंसर लाइक डिजीज़ हो गया, हम बहुत सारे उस चीज़ से हम किस तरह से कोप अप कर सकते हैं, हमारा इलनेस से किस तरह से कोप अप कर सकते हैं, या फिर एक पॉजिटिव एटीट्यूड हम कैसे डेवलप कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारा जो इलनेस रहता है उस चीज़ को से हम कैसे रिकवर हो सकते हैं और एक गुड क्वालिटी ऑफ लाइफ किस तरह से लाइफ लीड कर सकते हैं, वो सारे चीज़ के बारे में हमारा हेल्थ psychology जो रहती है वो हेल्प करती है। साथ ही साथ ये जो रहती है वो पीपल्स, जो बहुत सारे पीपल्स रहते हैं उनको एजुकेट करने, मोटिव मोटिवेट करने में हमारी हेल्प करती है कि वो एक बेल्थ बेटर जो हेल्थ चॉइस है उस चीज़ को क्या कर सकें, ले सकें, चूज़ कर सकें, बना सकें। ठीक है, और ये हेल्थ केयर सिस्टम जो रहती है उस चीज़ को इम्प्रूव करने में भी हमारी हेल्प करती है। ठीक है, तो ये था आपका हेल्थ psychology जो कि हमारे बहुत सारे डेली जो प्रॉब्लम्स होते हैं उस चीज़ को रिसॉल्व करने के लिए हमारी हेल्प करते हैं। नेक्स्ट अपन देखेंगे क्लिनिकल psychology. क्लिनिकल psychology होता है वो क्या करता है, हमारा जो डेली डेली जो डायग्नोसिस, प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट, जो इमोशनल डिस्टर्बेंस या फिर बिहेवियरल जो प्रॉब्लम रहती है उस चीज़ को क्या करते हैं, उस चीज़ को डायग्नोस करने में, प्रिवेंट करने में या फिर ट्रीट करने में हमारी हेल्प करती है। और साथ ही साथ एक इंडिविजुअल को कैसे हम वेल बीइंग को प्रमोट करने में भी हेल्प करती है और पर्सनल जो डेवलपमेंट होती है हमारे अंदर उस चीज़ को भी डेवलप करने में हमारी हेल्प करती है। तो क्लिनिकल psychology जो रहते हैं वो हेल्प करते हैं किसमें, डायग्नोसिस, प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट और इमोशनल या फिर जो हमारा बिहेवियरल प्रॉब्लम रहता है उस चीज़ को, और इंडिविजुअल का कैसे हम एक वेलबींग को प्रमोट कर सकते हैं और ख़ुद के अंदर कैसे पर्सनल डेवलपमेंट को भी डेवलप करने के लिए हमारी हेल्प करती है। नेक्स्ट अपन देखेंगे डेवलपमेंटल psychology. ठीक है, अपन क्या देख रहे हैं, डेवलपमेंटल psychology. तो डेवलपमेंटल psychology रहती है ये जो रहती है, जैसे कि हमारा बहुत सारे इश्यूज जो कि हमारे सोसाइटी से रिलेटेड है, स्कूल से रिलेटेड है, कैरियर से है, फैमिली से है, हेल्थ से है, उस चीज़ को रिसॉल्व करने में हमारी हेल्प करती है। डेवलपमेंटल psychology का ही एम क्या है उसका कि resolve the individual issues related to, ठीक है, जैसे कि इंडिविजुअल के जो भी इश्यूज हैं related to their society, society में एडजस्टमेंट हो नहीं हो पा रहा है, स्कूल में स्कूल फोबिया वगैरह हो गया, या फिर वहाँ से ड्रॉप आउट कर देना, कैरियर के लिए अपना जो भी प्रॉब्लम्स हैं, फैमिली से रिलेटेड जो भी इश्यूज हैं या फिर हेल्थ से रिलेटेड, वो सारे चीज़ को क्या करती है, हमको रिसॉल्व करने में हमारी हेल्प करती है। नेक्स्ट अपन देखेंगे स्पोर्ट्स psychology.
ठीक है, स्पोर्ट्स जो psychology रहती है वो हमको क्या करती है कि जैसे कि कंपटीशन हो गया, जैसे कि हमको एक इंस्टेंस जो प्रेशर रहता है उस चीज़ से हमको किस तरह से कोप अप करना है उस चीज़ में हमारी हेल्प करता है। साथ ही साथ हमको किसी भी चीज़ को परफॉर्म करने के लिए हमको क्या करता है, मोटिवेट करता है, इन्हेंस करते हैं हमारे परफॉर्मेंस को, ठीक है। और जो भी इंजरीज होता है उस चीज़ से कैसे हमको रिकवर होना है उस चीज़ के बारे में भी हमको हेल्प करती है। और जैसे कि हम क्या कर सकते हैं कि मैन जो है वो कॉमन इंजॉय फील करते हैं स्पोर्ट्स करते टाइम, या फिर स्ट्रिक्टनेस हो गया या फिर एक्सरसाइज वगैरह हो गया, उसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, हमारा जो वेलबींग है उस चीज़ को डेवलप करने में भी हमारी हेल्प करते हैं। नेक्स्ट अपन देखेंगे सोशल psychology. ठीक है, सोशल psychology ये जो रहती है वो हमको टीच करती है अबाउट द सोशल परसेप्शन, हमको सोशल परसेप्शन के बारे में टीच करती है। साथ ही साथ उनके साथ हमको किस तरह से इंटरेक्ट होना है, अपने रिलेशनशिप को मेंटेन करना है और हमको एक जो सोशल बिहेवियर रहता है उस चीज़ को बेटर अंडरस्टैंड करने के लिए ये जो रहती है वो एक की होती है जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, अपने अंदर पर्सनैलिटी को डेवलप कर सकते हैं। ठीक है, साथ ही साथ हमारे जो बहुत सारे जो टॉपिक्स होते हैं, wide range of topic, that means कि हमारा लीडरशिप, हम अपने अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ को कैसे डेवलप कर सकते हैं, साथ ही साथ जो नॉन वर्बल बिहेवियर है उस चीज़ को अंडरस्टैंड करने में भी हमारी हेल्प करता है। इसके अलावा जैसे कि डील्स करते हैं, जैसे कि problems related to social justice हो गया, वुमेन डेवलपमेंट से हो गया, वो सारे प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने में या फिर उनके साथ डील करने में हमारी हेल्प करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अपन देखेंगे क्रिमिनल psychology. क्रिमिनल psychology जो रहते हैं इसमें जैसे कि बहुत सारे एजेंसीज होते हैं जो कि क्रिमिनल्स के साथ क्या करते हैं, असिस्ट करते हैं, उनको वो एक गाइडलाइन प्रोवाइड करती है या फिर लॉ जो इन्फोर्स रीइंफोर्सिंग रहता है उस चीज़ को गाइडलाइन प्रोवाइड करती है, उनको असिस्ट करने में हमारी हेल्प करती है। उसके साथ साथ ही उनका जो भी थॉट्स रहती है, फीलिंग रहती है, ठीक है, रिएक्शन रहता है, वो सारे चीज़ को क्या करते हैं, हमको बेटर अंडरस्टैंडिंग जो है psychology जो रहता है उसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, गेन कर सकते हैं। किसके थ्रू, क्रिमिनल psychology के थ्रू जो है वो हम अच्छे तरह से उनका जो भी इंटेंशन है, वो क्या चाहते हैं, उनका थॉट क्या है, परसेप्शन क्या है, फीलिंग्स क्या है, हर चीज़ को हम क्या कर सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ताकि वो जो रहती है वो क्या है हमारी गोल, जो कि हमको क्या करना है, क्राइम को रिड्यूस करना है, उस चीज़ को अचीव करने में हमारी हेल्प करते हैं। तो ये था वेरियस ब्रांचेस जिसके थ्रू हम जिसका यूटिलाइज कर सकते हैं किसको, हमारा जो एवरीडे इश्यूज है उस चीज़ को रिसॉल्व करने के लिए, ठीक है, वहाँ पे जो भी प्रॉब्लम्स आते हैं उस चीज़ को रिसॉल्व करने के लिए हमारी हेल्प करती है। जैसे कि एजुकेशनल psychology हमको एक बेटर स्ट्रेटजीज प्रोवाइड करती है कि किस तरह से हम टीचिंग अप्रोच को क्या कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं। नेक्स्ट हमने देखा कि ऑक्यूपेशनल psychology, ये जो रहता है वो एम्प्लॉयज़ के प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव करने में हेल्प करती है। साथ ही साथ जो हमारा ऑर्गेनाइजेशन का जो भी फंक्शन रहता है, that means कि स्टाफ का रिक्रूटमेंट वगैरह हो गया, उनको ट्रेनिंग किस तरह से हमको प्रोवाइड करना चाहिए या फिर उनको किस तरह से हमको मोटिवेट करना है, हर चीज़ के बारे में उस चीज़ को इम्प्रूव करने में हमारी हेल्प करती है। नेक्स्ट है हेल्थ psychology. हेल्थ psychology जो है हमको किस तरह से अपने इलनेस से कोप अप करना है, अपने अंदर पॉजिटिव एटीट्यूड को डेवलप करना है, या फिर हमको क्या किस तरह से हमको आ, अपना जो इलनेस है उस चीज़ से रिकवर करना है, या फिर हम किस तरह से जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है उस चीज़ को लीड कर सकते हैं, उसके बारे में हमारी हेल्प करता है। नेक्स्ट अपन देखे थे क्लिनिकल psychology. तो क्लिनिकल जो psychology होती है वो क्या करती है, हमारी हेल्प करती है किसमें, डायग्नोज कर सकते हैं, ट्रीटमेंट कर सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं जो भी उनका इमोशनल डिस्टर्बेंस है या फिर बिहेवियरल प्रॉब्लम है उस चीज़ को। साथ ही साथ हम इंडिविजुअल के जो वेलबींग है, उनके अंदर जो पर्सनालिटी है उस चीज़ को पर्सनल डेवलपमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमने देखा डेवलपमेंटल psychology. तो डेवलपमेंटल psychology का एम ही क्या होता है, जैसे कि उनका जो प्रॉब्लम है, इंडिविजुअल का प्रॉब्लम है related to their society, school, career, family या फिर हेल्थ, उस चीज़ को रिसॉल्व करना। नेक्स्ट अपन देखे थे स्पोर्ट्स psychology. तो हम क्या करते हैं, ये जो रहता है वो स्टूडेंट को मोटिवेट करता है, साथ ही साथ जो भी प्रेशर रहता है उस चीज़ को किस तरह से हम कोप अप कर सकते हैं, इंजरीज वगैरह हुए रहते हैं उसे हम किस तरह से रिकवर हो सकते हैं, उस चीज़ को बारे उस चीज़ के बारे में हमको हेल्प करते हैं, उस चीज़ से रिलेटेड हमारी हेल्प करते हैं। नेक्स्ट अपन देखे थे सोशल psychology. सोशल psychology जो रहती है वो हमारी हेल्प करती है किसमें, ये जो रहती है वो हमसे हमारी हेल्प करती है कि एक सोसाइटी का किस तरह से परसेप्शन है, ठीक है, हम किस तरह से एक सोसाइटी में इंटरेक्ट हो सकते हैं, या फिर जो सोशल का जो बिहेवियर है उस चीज़ को हम एक बेटर वे में किस तरह से अंडरस्टैंड कर सकते हैं, उस चीज़ के बारे में हेल्प करती है। साथ ही साथ हमारे अंदर किस तरह से हम एक लीडरशिप क्वालिटीज़ को डेवलप कर सकते हैं, नॉन वर्बल जो बिहेवियर है, जैसे कि बहुत सारे अपने एक्सप्रेशन के थ्रू कम्युनिकेट कर देते हैं, वो सारे चीज़ को हमको वेल अंडरस्टैंड करने में हमारी हेल्प करती है। नेक्स्ट आपने देखा था क्रिमिनल psychology. तो इस, ये जो रहती है वो हमारी हेल्प करती है अंडरस्टैंड करने में कि एक क्रिमिनल्स जो है क्राइम को हम किस तरह से रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है, और एक क्रिमिनल का उसका इच्छा क्या है, विलिंग पावर क्या है, इंटेंशन क्या है, थॉट क्या है, आ, <coughs> उसका परसेप्शन क्या है, फीलिंग क्या है, हर चीज़ को हमको अंडरस्टैंड करने में हमारी हेल्प कर सकता है, हेल्प करता है, जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, क्राइम को रिड्यूस करने में ये हमारी हेल्प करती है। तो ये था आपका क्या वेरियस ब्रांचेस जो कि हमारे एवरीडे जो इश्यूज होते हैं उस चीज़ को रिसॉल्व करने में हमारी हेल्प करते हैं। ठीक है, आज की क्लास में इतना ही। नेक्स्ट हम देखेंगे अगले क्लास में। Thank you.